नमस्कार दोस्तों, जब तक ये वीडियो समाप्त होगा कम से कम 2500 टन का प्लास्टिक पैदा हो जाएगा और उसमें से आधा ऐसा होगा जो बिल्कुल इस तरह से होगा, सिंगल यूज़ ऑफ प्लास्टिक होगा। आज का वीडियो एग्जैक्टली इसी बारे में बात करता है कि ये जो तीन आर हैं जिसकी हम बात करते हैं, Reduce, Reuse और Recycle, ये क्या है Circular Economy में, क्यों ये इंपॉर्टेंट है और किस तरीके से ये हमारी डे टू डे लाइफ को इम्पैक्ट कर सकते हैं और उसे बेहतर कर सकते हैं। अगर आप देखेंगे तो इन जनरल हम कुछ ना कुछ घर में ऐसी चीज़ होती है जो बार बार इस्तेमाल करते हैं। आप देखते हैं अक्सर हम कोई टी शर्ट लेके आते हैं, पहनते हैं उसे, और जब हमें लगता है पुरानी हो गई है तो अक्सर उसे हम शाम को पहनना शुरू कर देते हैं। जब हमें लगता है कि अब शाम के लायक भी नहीं रही तो रात को सोने के लिए इस्तेमाल करने लग जाते हैं। जब हमें लगता है कि अब उस लायक भी नहीं रही तो हम इंतज़ार करते हैं होली का, वहाँ पे पहन लेते हैं या हम किसी गिफ्ट किसको गिफ्ट कर देते हैं। इसी तरह से कुछ ना कुछ हम Recycle चीज़ कर ही रहे हैं या Reuse कर ही रहे हैं बार बार लाइफ में। अगर हम Circular Economy के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो वो भी इसी बारे में बात करता है। उसका जो मेन इंटेंट है वो ये है कि किस तरीके से जो इंटायर लाइफ साइकिल है, जिस समय हम कुछ मैन्युफैक्चर करते हैं उसे सेल करते हैं और जिस समय उसको हम यूज़ करके उसके बाद उसे डिस्पैच करते हैं, किस तरीके से उसको हम बार बार यूज़ कर सकें, किस तरीके से ये इंश्योर कर सकें कि जिस समय हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं उस समय मैन्युफैक्चरिंग किस तरीके से हो, जिस समय हम इसे यूज़ कर रहे हैं उसमें किस तरीके से बार बार यूज़ कर सकते हैं, और जिस समय उसकी लाइफ ख़त्म हो जाती है उसे किस तरीके से Recycle कर सकते हैं। यही तीन कॉन्सेप्ट है जो यहाँ बात हो रही है। तो जो सबसे पहला कॉन्सेप्ट है तीन आर में, वो पहला बात करता है Reduce के बारे में। Reduce का मतलब क्या है? Reduce का मतलब यह है कि जो भी हम रॉ मटेरियल आज यूज़ कर रहे हैं, क्या उसकी हम क्वांटिटी कम कर सकते हैं? क्या ऐसा हो सकता है कि जो भी वेस्टेजेस आज हम करते हैं मैन्युफैक्चरिंग में, क्या उसे हम कुछ कम कर सकते हैं? और इस तरह से जहाँ भी किसी भी तरह का कुछ भी हम रिडक्शन कर सकते हैं उसे हम करें। से फॉर एग्जांपल अगर हम डे टू डे बेसिस में घर की बात करें तो अक्सर ऐसा होता है कि हम बहुत कुछ खरीदते हैं मार्केट से, बहुत कुछ खरीदते हैं मार्केट से और अक्सर उसकी हमें रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो मैंने एक जगह बहुत अच्छा पढ़ा था, एक बोलते हैं थ्री डे रूल, कि आपकी कुछ भी लेने की बहुत इच्छा हो, तीन दिन रुक जाओ। तीन दिन बाद भी अगर आपको याद रहता है और आपको लगता है उसको लेने की आवश्यकता है, इसका मतलब वो चीज़ ज़रूरी चाहिए थी। अगर हम इलेक्ट्रिकल बैटरी की बात करें, क्योंकि आजकल ईवी बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो वहाँ पर भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से इसे हम इंश्योर कर सकते हैं कि जो बैटरी हम यूज़ कर रहे हैं उसकी कंजम्पशन कुछ इस तरीके से हो कि उसकी लाइफ को बढ़ा सकें। आज के टाइम में बात करते हैं तीन से पाँच साल एक बैटरी चलती है, क्या उसकी लाइफ को हम बढ़ा के और ज़्यादा कर सकते हैं क्या? वो एक इंपॉर्टेंट इंडिकेटर हो सकता है। जब हम दूसरे आर की बात कर सकते हैं, वो बात करता है Reuse के बारे में।
जब हम Reuse की बात करते हैं उसका इंटेंट ये है कि एक बार तो हमने उसे यूज़ कर लिया, क्या उसे दोबारा हम यूज़ कर सकते हैं, कुछ इस तरह का कॉन्सेप्ट हम क्रिएट कर सकते हैं क्या, वो बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें। से फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आपको शुरू में एग्जांपल दिया था एक टी शर्ट का, उसी तरह से अगर हम और डे टू डे लाइफ में बात करें, rather than using a plastic bottle, क्या हम ग्लास बॉटल को यूज़ कर सकते हैं? डे टू डे बेसिस की बात की जाए तो क्या ऐसा हो सकता है कि बजाय हम शॉर्ट क्वांटिटी में कोई मटेरियल ख़रीदने के, क्या हम बड़ी क्वांटिटी में खरीद सकते हैं, क्योंकि उसमें एक बार पैकेजिंग यूज़ होगी, बट अगर स्मॉल पैक होता है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा यूज़ होती है। अगर हम उसी को बैटरी के कॉन्टेक्स्ट में यूज़ करें तो क्या ऐसा हो सकता है कि एक बार जब हम बैटरी को हम यूज़ कर लेते हैं, अब उसका क्या किया जाए, क्या उसको हम किसी और पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, may be non automotive purpose, या किसी और जगह उसका इस्तेमाल हो सकता है। या हम अक्सर घर में देखते हैं जो गैस का सिलेंडर होता है वो उसको हम Reuse करते हैं। ऐसा नहीं होता कि गैस सिलेंडर एक बार ख़त्म हो गया उसे फेंक दिया, उसको हम इस्तेमाल करते हैं। तो उसी तरह से किस तरीके से लाइफ में हर जगह इस कॉन्सेप्ट को हम याद कर सकते हैं। और जो तीसरा है वो है Recycle. Recycle बात इस बारे में करता है कि एक बार हमने जब चीज़ को इस्तेमाल कर लिया, अब उसकी लाइफ ख़त्म हो गई, अब क्या करें उसका। जैसा बिल्कुल शुरू में मैंने आपसे कहा था कि आधे से ज़्यादा जो waste होता है वो सिंगल यूज़ ऑफ प्लास्टिक का होता है। तो क्या करें जिससे कि उस waste को हम दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हैं, किस तरीके से ऐसे करें कि उस जो Recycle कर सकते हैं मटेरियल को, उसकी consumption को हम ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर सकें, रादर देन कि उसको कहीं लैंडफिल में फेंक दें। एक और कॉन्सेप्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जैसे आप स्क्रीन में देखेंगे कि इन जनरल हमारा कॉन्सेप्ट ये होता है कि सबसे ज़्यादा जो हम फोकस कर रहे होते हैं Recycle पे कर रहे होते हैं, उसके बाद Reuse पे करते हैं और उसके बाद Reduce में करते हैं। बट एक्चुअली में कॉन्सेप्ट ये होना चाहिए कि हमें सबसे पहले फोकस करना है Reduce पे, उसके बाद Reuse पे और उसके बाद हमें Recycle पे करना है। जब हम इस कॉन्सेप्ट को चेंज करेंगे तो रियल में डिफरेंस आना शुरू होगा, क्योंकि अगर आज के टाइम आप डाटा देखेंगे तो ऑलमोस्ट 80% जब हम Circular Economy की बात करते हैं तो उसमें मेजोरिटी जो भी काम हो रहा है वो Recycle के ऊपर हो रहा है, बट वो चेंज होके Reuse में और Reduce में जाना चाहिए। बहुत सारी कंट्रीज़ बहुत सारा काम कर रहे हैं, जैसे यूके में एक टैक्स लगाया उन्होंने कि अगर आप 30% Recycle प्लास्टिक यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आपको एक ऊपर एक सर्टेन टैक्स लगेगा। कई जगह पे लॉ चेंज हो रहा है with respect to right to repair, क्योंकि ऐसा माना जाता था कि हमारा प्रोडक्ट इलेक्ट्रॉनिक का ऐसा होना चाहिए जिसे कोई खोल ना सके और उसे हम रिपेयर नहीं होने देंगे, एक मोनोपोली होती थी उसमें। बट उससे प्रॉब्लम्स हैं क्योंकि अगर वो एक बार ख़राब हो जाएगा तो आप उसे फेंक देंगे, तो क्या उसमें रिपेयर का राइट मिल सकता है? इंडिया में ख़ासतौर से परमिशन है, लेकिन ऐसे बहुत सारे देश हैं वो डिज़ाइन ही ऐसा होता है कि आपको परमिशन ही नहीं होती है कि आप कुछ कर सकते हैं। तो अगर मैं समरी करूं तो प्राइमरीली तीन आर के बारे में मैंने आपसे बात की थी, Reduce, Reuse और Recycle. और ये जो तीनों हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट पिलर हैं with respect to circular economy. और जितना ज़्यादा हम डेली लाइफ में, अपनी ऑफिशियल लाइफ में और अपने सराउंडिंग्स में इसका इस्तेमाल करेंगे, उतना ही ज़्यादा एक sustainable फ्यूचर हम अपने लिए क्रिएट कर सकते हैं।
फिर जो अगला वीडियो रहेगा वो भी Circular Economy के बारे में रहेगा। वहाँ पे मैं एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में आपसे बात करूँगा। रेगुलरली बहुत सारे फीडबैक आ रहे हैं और हेल्प कर रहे हैं अंडरस्टैंड करने के लिए आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है, तो प्लीज़ उसको आप कंटिन्यू कीजिए। इस पर्टिकुलर वीडियो को आप और डिटेल में जानना और समझना चाहते हो तो नीचे आपको एक लिंक मिलेगा, उसे क्लिक करेंगे तो एक ब्लॉग देखेगा, वहाँ और डिटेल में जानकारी मिलेगी इस वीडियो के बारे में। अगर आपको लगता है कि इस तरह के ब्लॉग्स एंड वीडियो यूज़फुल हैं तो आप हमेशा अपने फ्रेंड से शेयर कर सकते हैं और मेरे यूट्यूब चैनल और मेरी वेबसाइट bhavya mangla डॉट कॉम को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।